फ्रेंड्स तो आज मैं सबके लिए लेकर आई हूँ आइस्क्रीम, वो भी मार्केट जैसी आइस्क्रीम। तो आप देख सकते हैं ये आइस्क्रीम कितना अच्छा देखने में लग रहा है। तो चलिए हम मार्केट वाला आइस्क्रीम अब हम घर पे बनाते हैं। तो उसके लिए क्या क्या चाहिए वो हम आपको पहले बताती हूँ। तो उसके लिए हमें सबसे पहले क्या करना है, मैं यहाँ पे कस्टर्ड पाउडर ले रही हूँ। ये वनीला वाला है, आपके पास जो है वो फ्लेवर से आप ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे एक लीटर दूध में मैं ये चम्मच से तीन चम्मच ले रही हूँ। तो अब इसको मैं इसमें ट्रांसफ़र कर दूँगी और इसमें मैं क्या करूँगी, ये रूम टेम्परेचर, तो यहाँ पे मैं दूध डालूँगी, वो भी रूम टेम्परेचर वाला, एकदम ठंडा होना चाहिए, ये गर्म दूध नहीं होना चाहिए। अगर आप गर्म दूध में इसको घोलेंगे तो क्या होगा, इसमें गुठलियाँ पड़ जाएगी और लम्स जो होता है ना वो आ जाएगा। तो इसके लिए एकदम ठंडा दूध से इसका घोल एक बना लीजिए। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए इस तरह से हमें इसको मिक्स कर लेना है। तो आप देख सकते हैं इसको हमने घोल लिया, इसमें थोड़ा सा भी गुठलियाँ नहीं है। तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं हम, हमने यहाँ पे एक लीटर दूध लिया है। ये फुल फैट क्रीम वाला दूध है और इसको हमने हाई फ्लेम पर हमें इसे उबालना है, लो फ्लेम पे नहीं उबालना है। अगर आप मीडियम फ्लेम या लो फ्लेम पर उबालेंगे और इसको छोड़ देंगे, नहीं चलाएंगे, तो क्या होगा, ये तले में चिपक जाएगा और आपका आइस्क्रीम ख़राब भी हो सकता है। तो इसके लिए इसको चलाते हुए हमें उबालना है। तो आप देख सकते हैं दूध में जो है एक उबाल आ चुका है। तो अब हमें इसे क्या करना है, पाँच मिनट इसको हमें हाई फ्लेम पे ही इसी तरह से चलाते हुए पहले उबाल लेना है। देख सकते हैं इसे हमने पाँच मिनट और उबाल लिया था। तो अब हमें इसमें क्या करना है, इसमें डालना है चीनी। मैं ये कप से थोड़ा सा, एक कप में थोड़ा सा कम चीनी डाल रही हूँ। आप अगर इससे भी मीठा कम खाना पसंद करते हैं तो कम कर दीजिए, नहीं ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो आप इससे भी थोड़ा सा ज़्यादा मीठा कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो इसको भी थोड़ा सा एक बार उबाल लेते हैं। अब हमें इसमें क्या करना है, मैं ये कटोरी से, एक कटोरी से थोड़ा कम मिल्क पाउडर ले रही हूँ। इसमें मिल्क पाउडर डालने के बाद इसको हमें अच्छे से चलाना है ताकि इसमें गुठली जो है वो ना पड़े, नहीं तो क्या होता है जो गुठली पड़ जाता है। तो इसको अच्छे से आप चलाते रहिए। हमें सबसे पहले क्या करना है, इसको एक बार दूध में डालने से पहले एक बार और हमें इसको अच्छे से मिक्स कर देना है, नहीं तो क्या होता है ये अंदर में सब बैठ जाता है। तो इसके लिए एक बार अच्छे से इसको मिक्स कर लें, उसके बाद दूध में डालें। हमें क्या करना है, ये कस्टर्ड जो है इसको इसमें डाल देना है और इसको हमें अच्छे से चलाते रहना है।
नहीं तो क्या होगा जी, इसमें गुठली पड़ जाएगा। तो इसके लिए इसको अच्छे से आप चलाते ही इसको पकाना है हमें। देख सकते हैं इसमें से बबल आना शुरू हो गया है, तो इसका मतलब है जो हमारा ये जो है रेडी हो चुका है बन के। तो अब हमें क्या करना है, गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है और इसको अच्छे से हमें ठंडा होना देना है। देख सकते हैं ये जो है ये हो चुका है, रूम टेम्परेचर पे आ चुका है। लेकिन इसे हमें क्या करना है, मैं इसे एक घंटे के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख दूंगी। इससे क्या होगा, आपका आइस्क्रीम बहुत अच्छा बनेगा। तो इसको एक बॉल में मैं ट्रांसफ़र करूंगी या इसको एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दूंगी। इसे देख सकते हैं, इसे हमने एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था। ये कितना अच्छा से एकदम से जम गया है। तो अब हम सबसे इससे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पे व्हिप क्रीम ले रही हूँ। आपके पास अगर घर का ताज़ा मलाई है तो आप वो ले सकते हैं, और नहीं तो आप अगर इसमें बनाएंगे तो आइस्क्रीम में क्या होगा, आइस्क्रीम बहुत हल्का बनता है। तो इसके लिए कोशिश करें आइस्क्रीम में व्हिप क्रीम ही डालें, क्योंकि ये ईजिली कहीं भी कोई सा भी स्टोर पर ये मिल जाता है। तो अगर आपको आपके पास ये है तो आप यही डालिए। तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पर मैं एक लीटर दूध में मैं एक कटोरी व्हिप क्रीम को ले रही हूँ। तो इसे हमें क्या करना, एक ही ये बिस्कर लेना है, इससे हमें अच्छे से इसको इस तरह से हमें फेंटना है। तब तक फेंटना है जब तक कि ये एकदम से फ्लफी ना हो जाए, तब तक इसे हमें फेंटना है। अगर आपके पास मिक्सर मशीन है तो आप उससे फेंट सकते हैं, नहीं तो आप इससे फेंट लीजिए। अगर इससे भी आप नहीं फेंटना चाहते हैं तो आप मिक्सी में इसको चला सकते हैं। देख सकते हैं इसको हमने इस तरीके से फेंट लिया है और ये कितना अच्छा सा ये हो चुका है। तो आप मिक्सी से ज़्यादा अच्छा रहेगा, आप हाथ से इसको फेंट लीजिए। अब हम क्या करेंगे, इसमें इसको कस्टर्ड को इसमें हम डालेंगे और इसको भी हमें अच्छे से मिक्स करते हुए इसको भी हमें फेंट लेना है। जितना अच्छे से आप इसको फेंटेंगे ना, उतना ज़्यादा हल्का ये आइस्क्रीम आपको बन के रेडी होगा। तो इस तरह से हम मिक्स करते हुए इसको हम फेंटेंगे। इसे हम इस तरह से फेंटेंगे। अगर आप इसमें चाहे तो कलर भी ऐड कर सकते हैं, और नहीं तो नहीं भी कर सकते हैं। कलर ऐड करने से क्या होगा, थोड़ा डार्क आएगा, इसमें थोड़ा लाइट आएगा, बस इतना ही इसमें फ़र्क होता है। और इसको हमें अच्छे से फेंट लेंगे। तो आप देख सकते हैं इसको हमने अच्छे से फेंट लिया है, ये कितना हल्का देखने में भी लग रहा है। तो अब हम इसको क्या करेंगे, तो एक हम ये इस तरह का डब्बा लेंगे, आपके पास जो भी है वो आप ले सकते हैं, और इसमें हम इसको भर देंगे।
आप देख सकते हैं ये क्रीमी भी कितना लग रहा है। तो अगर आपके पास व्हिप क्रीम है तो आप उसी से बनाइए, और नहीं तो कोई बात नहीं है, घर के क्रीम से भी आप बना सकते हैं। कलर ऐड करना चाहेंगे तो वो भी कर सकते हैं, नहीं तो आपको इस तरह का लाइट कलर आएगा। तो इसको हम अच्छे से पहले भर देंगे। तो हमने इसको अच्छे से भर दिया है। अब हमें इसके सहायता से इसको इस तरह से करके थोड़ा सा इसको हम टैप कर देंगे, इस तरह से टैप टैप इसको हम कर देंगे। और अब हमें इसे क्या करना है, फ्रिज में आठ से नौ घंटे के लिए इसको हम फ्रीजर में रख देंगे सेट होने के लिए, ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। आप इसे देख सकते हैं, इसको हमने आठ से नौ घंटा फ्रीजर में रखा था। ये जम के एकदम रेडी हो गया है, देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है। तो इसको हम क्या करेंगे, इसको एक ये करछी लेंगे या करछी के सहायता से हम इस तरह से इसको हम निकाल लेंगे। देख सकते हैं ये देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है, ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। तो इसको एक बार ज़रूर आप बना के खाइए और मुझे भी बताइए कि आइस्क्रीम आपको कैसी लगी। तो तब तक के लिए बाय।